नमस्कार आप देख रहा हूंगा 24-7 और इस वक्त हम मौज़न भाती जंदा पार्टी से बरिश्ट उपाद्याक्स विजेवालमिकी जी जैसा कि आप जानते हैं कि जंदा एक जंद परतिनीती को चुनती है चाहां वो विधायक हो चाहां सांसद हो चाहां सीम हो चाहां पीम ह चेट के विकासकारी ज़िये चुनती है अगर चेट में विकासकारी हो तो जंदा परिशान हो जाती है आज हम बढत करेंगे चेट की समस्यां को लेकर लाजिती मददो को लेकर सब भारति बाइजी ने बाखिस्तान में घुश कर आंतक के मार गलाए आप इसका स्रेक किसको करना है तो स्रीम नरेंद मोदीजी को जाना है उन्होंने जो है इतना बढ़िया काम किया है और मैं चाहता हूं कि पारकिस्तान को नेश्ट नाबूत करना चाहिए और हमारी जो लड़ाई है देश की जो लड़ाई है वहां के आवाम से नहीं है लोग यह पाले बैठे हैं कि हमारा जो लड़ाई है उनसे आतंगवाद ही लड़ाई है आतंगवाद का खात्मा होना चाहिए यह बार बार का लड़ना जगड़ना चुछुड बातों पर जो है सीमा पार का उलंगन करना यह बहुत गलत बात है आतंगवाद का मैं चाहता हूं कि खात्मा होना ही उसका उलंगन कर रहा है, बारबा समझाय जाने बी उसके सर में जूने रहेंगती है बिल्कुल भी, और तमाम जूट अभी टीवी चेलिव preacher साथराइब को मैं क्योंकों का बड़ाने काम कि बड़ा घृणत कारे इसने कहा Om वोग उसका खात्मा होना ही चाहिए आतंगवाद का खात्मा होना चाहिए जेडियू पर्दिश अध्यक दैनन ड्राय जी की दौा के नितित्र में जेडियू बदवपूर में पुर्वांस्ता समाज के लोगों को एक जुट करने में लगी हुए है क्या कहेंगे इस पर आप जो एक जुट तक ही बात यह है कि लोग सबस्ट चुनाव अगये हैं चुनाव के माद चुनाव के चलते जो है सभी पाइटी करकरता सभी पाइटी हैं सक्री हो जाती है और यहां एक अत्यत होना बड़ी मुश्किल बात है क्योंकि जो भी जन्प्रतनिदी यहां चुनकर से बस्ते हैं और थेतर में आना विल्कुल गवारा नहीं होता तो इस तरह जो है इस तरह ठीक नहीं बात जेडियू पार्टी के मुताबिक बीजेपी बदबपूर में जेडियू के जनादेश से घबरा हुए नहीं है जबकि जेडियू का पूरा समर्तन है केंदर में और जेडियू और बीजेपी दोनों मिलके चुनाव लड़ेंगे तो इससे हमारे घबरान कैसी बात है कोई कारण नहीं है सर्फ बात के आम आपने पार्टी की लोग सब्सक्राइब आते आते के जिवाल जी उद्गाटन करने में लग गये हैं क्या गेंगे केजरिवाल का यह ह आते रहते हैं नारेल तोड़ते रहते हैं या पोश्ट अमरेद आते हैं चेत्र में नहीं आते हैं अभी बीच में बदरपूर विदानसवा में के जिवाल जी आए थे और एक मुद्दा जो उनसे छूड़ गया है जो जरूत थी जनता को बदर बूद जरूत ती वह तो उ चीज को दे रहे हैं तो क्या दे रहे हैं इनका जो विधायक है नारंदर्श शर्मा वो दिखाई देता ही नहीं अभी हाली में ताजु पहाड़ी पर उन्हों पीछे लेट्रिंग के पास पार्क के नाम पर लाखों रुपर उसने गबन कर लिए हैं पार्क की बाउंडरी करा क्या सबस्क्राइब इस सबसे जोड़ और दिखाई और आगे से चौनाव नहीं लड़ूंगा कहना है कि उनकी सरकार जब से आई है स्कूलों का सुढार क्या क्या सुविश कुछ अब मैं आपका धौराह करवाता हूं ताजी कि है विदाट सब्सक्राइब कितने स्कूल बनवाए हैं कि पुरू दिली ले लिए क्या वहां जवाब तो दे इस बात का अब आपका बहुत धन्यवाद आप ने हुंका 24 7 को अपना किम्ति टाइम दिया बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी नमस्कार जैसा कि आपने देखा कि बदोपुर के विधागनादर सर्मा नहीं यहां पर कोई विकास कारे के नाम पर लोगों सिर्फ गुम रहा किया है और अब जो उद्खाटंग किये जा रहा है ये भी इसरी बेग चुनावे इस्टंट है फिलाला पनेर यूंका 24-7 के साथ मैं रेनु चौहान धन्यवाद